जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की जय। वैशाख मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं वैशाख मास महात्म्य के पंद्रहवें अध्याय की परम पावन कथा। इससे पहले आप वैशाख मास महात्म्य के अध्याय एक से लेकर अध्याय चौदह तक की कथा को हमारे चैनल पर सुन चुके हैं। तो अब पंद्रहवें अध्याय की परम पावन कथा जो कि इस प्रकार है। राजा ने सारे शहर में ये सूचना करवा दी कि आठ वर्ष की आयु से लेकर अस्सी वर्ष तक की आयु तक का जो मनुष्य मेष की संक्रांति में सूर्य उदय होने से पहले स्नान नहीं करेगा, वह दंडनीय समझा जाएगा और उसे शहर से निकलवा दिया जाएगा। पुत्र, भार्या, इष्ट, मित्र, चाहे कोई भी हो, जो वैशाख मास के धर्म का पालन नहीं करेगा, मैं उसको चोर के समान दंड दूंगा। प्रातःकाल पवित्र जल में स्नान करो, स्थान स्थान पर प्याऊ लगवाओ, यथाशक्ति योग्य ब्राह्मणों को दान तथा अन्य धर्म के कार्यों को करो। प्रत्येक गांव में एक एक उपदेश करने वाला विद्वान ब्राह्मण नियुक्त कर दिया गया तथा पांच गांवों पर एक अधिकारी भी नियुक्त किया गया। इस प्रकार चक्रवर्ती राजा के शासन में यह धर्म वृक्ष सारे देश में भली प्रकार फैल गया। इस राज्य में जो पापी मर जाते थे वे भी भगवान के वैकुंठ धाम को प्राप्त होते थे। वैशाख मास में मुक्त होकर कोई भी प्राणी यमपुरी को नहीं जाता। इस कारण उस सूर्यवंशी राजा ने यम के सब लेखों को मिटा दिया। मनुष्यों के जो भी पुराने कर्म थे सब नाश हो गए। चित्रगुप्त के लिए लिखने को कुछ नहीं रहा तथा सब नरक भी खाली हो गया। तब एक समय देवर्षि नारद जी यमराज के पास जाकर कहने लगे कि हे राजन, नरक में पहले जैसे हाहाकार के शब्द सुनाई नहीं पड़ते हैं। चित्रगुप्त के पास भी लिखने को कुछ नहीं रहा। हाथ पर हाथ रखे मौन बैठे हैं। बड़े बड़े पापी भी अब तुम्हारे लोक में नहीं आते, इसका क्या कारण है? तब धर्मराज कहने लगे कि हे महामुनि, एक राजा पृथ्वी पर हुआ है। अपने राज्य में उसने आज्ञा दी है कि जो कोई वैशाख मास के धर्मों का पालन नहीं करेगा वह दंडनीय माना जाएगा। इसलिए उसके वैशाख मास के धर्मों का पालन करने से सब लोग वैकुंठ धाम को जा रहे हैं। कर्मों के नाश से चित्रगुप्त के लिए लिखने को कुछ नहीं रहा और काठ की मूर्ति बने मैं भी बैठा हूँ। अब मैं युद्ध करके उस राजा को मारूंगा, क्योंकि मेरे पास अब कुछ काम नहीं रहा और सेवक को स्वामी का कार्य अवश्य करना चाहिए। यदि वह मुझसे नहीं मरेगा तो ब्रह्मा जी के पास जाकर सब वृतांत बताकर निवेदन करूंगा। इस प्रकार देवर्षि नारद जी से कहकर यमराज मृत्यु, रोग, जरा आदि सब सेवकों और अपने दूतों को साथ लेकर दंड धारण कर भैंसे पर चढ़ पृथ्वी पर आया और सिंहनाद करते हुए उस राजा की नगरी को चारों ओर से घेर लिया है। इससे समस्त प्रजा अत्यंत भयभीत हो गई। राजा भी ये सुनकर कि यम ने नगर को घेर लिया है, अपनी सेना को सजाकर नगर के बाहर आया है। राजा ने थोड़ी देर में मृत्यु, काल तथा रोग और यमराज के दूसरे दैत्यों को मारकर भगा दिया। तब भैंसे पर सवार होकर यमराज स्वयं राजा के सम्मुख आया और भीषण गर्जना करके राजा पर बाण चलाने लगा। राजा ने तीन बाणों से उसके धनुष को काट दिया। अब यम ढाल और तलवार लेकर राजा को मारने के लिए चला। तब राजा ने उसकी ढाल तलवार भी काट दी और काले सर्प जैसी फुंकार मारता हुआ क्रोधित होकर एक बाण यम के मस्तक पर मारा है। तब यमराज ने क्रोधित होकर दंड उठाया और उसे ब्रह्मास्त्र से अभिमंत्रित करके राजा पर छोड़ दिया। उस समय बड़ा हाहाकार मच गया। तब श्री हरि विष्णु भगवान जी ने अपने भक्त की रक्षा के लिए सुदर्शन चक्र छोड़ा, जो युद्ध स्थल में आ पहुंचा और दंड से युद्ध कर ब्रह्मास्त्र का निवारण करता हुआ यमराज को मारने लगा। ये देखकर वह भक्त राजा भयभीत होकर सुदर्शन चक्र की स्तुति करने लगा कि हे भगवान, श्री हरि विष्णु जी के हाथ के आभूषण सुदर्शन चक्र, आपको मेरा बारंबार नमस्कार है। भगवान आपको सारे लोगों की रक्षा के लिए धारण करते हैं, क्योंकि जो देवताओं के द्रोही हैं, तुम उनके लिए काल के समान हो। हे जगतपते, इस यमराज की रक्षा करो। ऐसी स्तुति सुन करके सुदर्शन चक्र यम को राजा के पास छोड़कर स्वयं वैकुंठ धाम को चला गया। फिर यम उदासीन होकर ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी के पास गया। उसको इस प्रकार देखकर सब सभागण विस्मित होकर आपस में कहने लगे कि यम का यहाँ पर कैसे आना हुआ? कहीं ब्रह्मा जी के दर्शन को तो नहीं आया। इसको तो कभी क्षण भर को भी अपने काम से अवकाश नहीं मिलता। देवता तो सब कुशल से हैं, ऐसी बात कभी पहले देखी न सुनी। ये सब ऐसा कह ही रहे थे कि तभी प्राणियों का स्वामी और सूर्य का पुत्र यम ब्रह्मा जी के चरणों में इस प्रकार गिर गया, जैसे जड़ से कटा हुआ वृक्ष निराश्रित होकर पृथ्वी पर गिर जाता है। यम त्राही त्राही पुकारने लगा कि हे देवेश, मेरा अत्यंत अपमान हो गया। मेरे वस्त्र और बही खाते फाड़ डाले तथा मुझको अत्यंत पीटा गया है। मेरी प्रतिष्ठा और मर्यादा सब भंग हो गई है। हे कमलासन, आपके होते हुए मेरी यह दुर्गति हुई। ऐसा कहकर वह पृथ्वी पर गिर गया। तब वहां पर बड़ा कोलाहल हुआ है। सब आपस में विचार करने लगे कि जो स्थावर जंगम सबको खाने वाला, मनुष्यों को संताप देने वाला, वो आज दुखी कैसे हो गया। सब ऐसे विचार कर ही रहे थे कि उसी समय पवन देव ने आकर ब्रह्मा जी की आज्ञा के अनुसार सबकी वाणी रोक दी और अपनी विशाल भुजाओं से यम को उठाया। फिर समस्त संसार में विचरने वाला उदार बुद्धि पवन उसे आसन पर बिठाकर कहने लगा कि किसने तेरा अपमान किया, तुमको तुम्हारे स्थान से निकाल दिया, तुम्हारे वस्त्र बही खाते किसने फाड़ डाले। सो यह वृतांत तुम ब्रह्मा जी के सम्मुख कहो, जो सबके पितामह हैं, वे अवश्य ही तुम्हारे दुख को दूर करेंगे। तो इस प्रकार वैशाख मास महात्म्य के पंद्रहवें अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, श्री हरि विष्णु भगवान जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की वैशाख मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रही। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय वैशाख मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।